Twelfth NCERT maths exercise 1.2 function, पहला क्वेश्चन देखिए जरा। क्वेश्चन को देखिए, एक तो होता है क्वेश्चन को लगा लेना, अच्छी बात है, लगाना आता है। सेकंड जो होता है कि क्वेश्चन को मैथमेटिकली हिसाब से लगाना, मतलब सामने वाला, चूंकि जब आप क्वेश्चन लगाओगे तो जैसे अभी आपने बना के दिखा दिया वो ए टू बी है, देखो एक एक का Function है, टीचर समझ गया। एग्जाम में क्या होगा, जब कॉपी चेक करेगा तो आप जैसे कॉपी आपका रोल नंबर आएगा तो आप प्रकट हो जाओगे, या आ गया, हाँ बताओ कौन से क्वेश्चन बता रहे थे। ऐसा नहीं होगा ना, इसलिए आपको ऐसा लगाना है कि कॉपी में ही क्लियर हो जाए कि आप क्या कह रहे हो। ये कह रहे हैं कि show that the function f R to R, f such that R to R, the real function to real number to real number, मतलब डोमेन के एलिमेंट भी रियल नंबर है और इसके भी रियल नंबर हैं, नॉन जीरो रियल नंबर, मतलब ये आर स्टार बना दिया इन्होंने, यानी ये कैसे रियल नंबर है, नॉन जीरो रियल नंबर है, मतलब ये जीरो नहीं है। और सच that Function कैसा बोल रहा है कि f x is equal to one upon x, ये Function दिया हुआ है, it is one one and onto. तो ये कह रहे हैं कि वन वन ऑन टू है कि नहीं है बताइए। तो पहले हम बात करेंगे वन वन की, वन वन की बात करने जा रहे हैं। वन वन में क्या करेंगे आप, डोमेन में दो एलिमेंट आप मानते हैं, हम क्या मानेंगे, let x one x two belongs to, ये आर स्टार बना कि आर प्लस बना हुआ है, वैसे प्लस बना देना चाहिए जब पॉजिटिव, ऐसा नॉन जीरो कहा गया, सॉरी, ये बिलोंग्स कर रहा है आर को, यानी ये ये कौन सा आर है, ये डोमेन वाला आर है, यहाँ दो आर है ना, एक डोमेन है एक को डोमेन है। और हम पहले मान लेते हैं कि such that f x one is equal to f x two, यानी पहले ही उस कंडीशन को हम खंडित कर दिए जो कंडीशन इसमें होनी चाहिए कि दोनों के इमेज सेम नहीं होने चाहिए, हमने दोनों का इमेज को सेम कर दिया, तो ये क्या हो, हो जाएगा, one upon x one is equal to one upon x two, तो यहाँ से क्या प्रूफ हो जाएगा, x one is equal to x two, तो ये किसकी कंडीशन होती है, so it is onto, sorry क्या बोल रहा हूँ, इट इज वन वन, ये वन वन हो गया। फंडा आपने पढ़ा है कि वन वन का कंसेप्ट क्या होता है कि दो एलिमेंट डोमेन के दोनों के इमेज सेम, बाद में प्रूफ कर देंगे कि दो एलिमेंट एक्चुअली में दो नहीं है, वो एक ही एलिमेंट है, ठीक है। अब मैं ऑन टू की बात करता हूँ। ऑन टू का तरीका क्या होता है, देखो ध्यान से, ये आपका डोमेन है रियल नंबर और ये आपका को डोमेन है रियल नंबर, ठीक है। इसके एलिमेंट, ये y बराबर एफ एक्स लिखा हुआ है, इसके एलिमेंट को आप x मानते हैं, इसके एलिमेंट को आप वाई जो रिजल्ट मिलता हो मानते हैं, ठीक है। इधर एलिमेंट कौन कौन से हैं, one two three one by two root two सब हैं, और यहाँ भी आपका one two three one by two root two minus one सब है यहाँ पर, ठीक है, सब एलिमेंट है। हमने ऑन टू के लिए क्या बताया था कि इसके सभी एलिमेंट, को डोमेन के सभी एलिमेंट डोमेन के किसी न किसी एलिमेंट के इमेज होने चाहिए, इमेज होने चाहिए। तो उसके लिए हमको किसके पास जाना पड़ेगा, को डोमेन के पास जाना पड़ेगा। तो यानी कि को डोमेन डोमेन की रिश्तेदारी वाई के टर्म में देगी। तो हमने क्या तरीका बताया था कि वन बाई एक्स को वाई मान लीजिए, let one by x is equal to y, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन बाई वाई। तो जब यहाँ रखेंगे सो ये हो जाएगा f one by y is equal to y. अब जरा समझिएगा, ये वन बाई वाई कहाँ का एलिमेंट है, डोमेन का है, ये एक्स है ना, इसको तो आपने एक्स जगह लिखा है, और वाई किसका एलिमेंट है, को डोमेन का। आप को डोमेन के पास पहुंचेंगे और किसी एक एलिमेंट को उठा लेंगे, आप टू को उठा लेंगे और टू से आप बात करेंगे कि टू किसका इमेज है, तो टू किसका इमेज है, वन बाई टू का। क्या वन बाई टू यहाँ है? अगर मैं कहूँ कि थ्री किसका इमेज है तो वन बाई थ्री यहाँ पर होगा। तो यानी कि इसके सभी एलिमेंट के लिए इस डोमेन में प्री इमेज होगी। तो आप लिखेंगे for all y belong to real number, one by y also belong to real number, नहीं कह सकते हैं। यानी हम यहाँ कहेंगे कि for all y belongs to real number implies one by y also belongs to real number. कहाँ पे? डोमेन में बिलोंग कर रहा है। सो ये Function कैसा होगा, so R is, so f is one one onto, one one या ऑन टू क्या लिख दो, ऑन टू। इसका मतलब क्या प्रूफ हो गया कि एफ वन वन भी है और ऑन टू भी है, और दोनों नाम के लिए क्या नाम दिया गया था, बाइजेक्टिव है। नोट करिए इसको। देखिए सेकंड इसी में पार्ट कह रहे हैं, एक minute, if the domain is replaced by N and codomain is the same, यानी कि सेकंड केस में कह रहे हैं ये, ये पहला केस तो हो गया, ये कह रहे हैं अगर डोमेन को नेचुरल नंबर कर दिया जाए, नेचुरल नंबर कर दिया जाए तो बताते हैं कि ये वन वन, मतलब ये क्या बताते हैं, पता नहीं क्या बताते हैं, तो ये रिजल्ट ट्रू है कि नहीं है अगर इधर नेचुरल नंबर हो, यानी कि आपके इस डोमेन में नेचुरल नंबर आ गया है ना, और को डोमेन में पूरा खानदान है, पूरा अगड़म बगड़म सब भरे हुए हैं। ये नेचुरल नंबर है, आप नेचुरल नंबर जानते हैं क्या होता है, और यहाँ पर सब है, वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, वन बाई टू भी है, माइनस टू भी है, रूट टू भी है, ढेर सारा है। ये सब are positive non zero real number है, ठीक है। तो पहले तो वन वन की बात करते हैं, वन वन तो यहाँ पर होगा, क्योंकि वन का इमेज वन, टू का इमेज वन बाई टू वहाँ पर है, थ्री का वन बाई थ्री वहाँ पर है, तो आप वो तो ऐसे ही बना बता देंगे। Let x one x two belongs to क्या, natural number such that f x one is equal to f x two, तो यह आ जाएगा one upon x one is equal to one upon x two, तो हो गया x one is equal to x two, तो यानी कि ये it is one one, one one तो हो गया, ठीक है। लेकिन ऑन टू के लिए अब केवल हम बोल दें कि ऑन टू तो साहब नहीं है, नहीं है तो नहीं है, ऐसे थोड़ी काम चलेगा। ऑन टू के लिए कोई एक ऐसा एलिमेंट वहां से चुनेंगे जिस जो इधर के किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं होगा या उसकी इधर प्री इमेज नहीं होगी, प्री इमेज कहते हैं ना उसको। देखिए ऑन टू के लिए हम करेंगे क्या, हमने कहा था कि इसके एलिमेंट को एक्स मानते हैं, इसके एलिमेंट को हम जब उधर से हम इंक्वायरी करेंगे तो y अपने टर्म में x का मान बताएगा, तो भाई वन बाई एक्स को क्या मान लेंगे, let one by x is equal to y, तो x का मान क्या आ जाएगा, तो एक्चुअली ये x ही है लेकिन इसका जो y के टर्म में वैल्यू है वो वन बाई वाई है, तो ये क्या हो जाएगा f one by y is equal to y. अब हम किसके पास चल रहे हैं, y के पास चल रहे हैं, y के पास चलते हैं। Y के पास जाओ, वन पे जाओ, y को वन करोगे तो यहाँ वन बाई वन आएगा, यानी वन किसकी इमेज है, वन की इमेज है, चलेगा। वाई टू के पास जाओ, जब वाई टू के पास जाओगे, y को टू रखोगे तो वन बाई वाई क्या आएगा, यानी ये टू किसकी इमेज है, <clears throat> इधर के वन बाई टू की इमेज है, और वन बाई टू यहाँ पर है नहीं। एक एग्जाम्पल कर दो, आप लिखेंगे कि अगर डो, को डोमेन का एलिमेंट टू ले लें तो उसका जो <clears throat> ये प्री इमेज होना चाहिए डोमेन में, वो क्या होना चाहिए, वन बाई टू, जो कि बिलोंग नहीं करता है, यानी कि टू किसी का इमेज नहीं होगा। एक एग्जाम्पल ले लिया, अब एक छूट गया तो अपने आप वन टू का काम खत्म हो गया। तो आप लिखेंगे, एक कोई एग्जाम्पल ले लो, for two belongs to R positive implies one upon two does not belong to N, so it is not onto, it is not onto, ये ऑन टू नहीं होगा। समझ में आई बात, ठीक है। ये लैंग्वेज लिखनी पड़ेगी आप। वहां पर देखिए फॉर ऑल कर दिया था, यहाँ पर कोई एक टर्म ले लो, उठा के प्रूफ कर दो, ये इसको बिलोंग नहीं कर रहा है, तो ये ऑन टू नहीं है। ऑन टू नहीं तो क्या हो जाएगा, इन टू हो जाएगा। अगर इन टू प्रूफ करना होता है तो इन टू प्रूफ कर देते हैं, ठीक है। नोट करिए, Function है f such that N to N f x is equal to x square, और इसकी आपको इंजेक्टिविटी, इंजेक्टिव Function यानी कि oneonefunction, और सर्जेक्टिविटी सर पर, सर के ऊपर यानी कि ऑन टू मैपिंग प्रूफ करनी है। तो पहले तो आपने पहले वन वन की बात करते हैं, यानी इंजेक्टिविटी की बात करते हैं, इंजेक्टिविटी की बात करते हैं। तो हमने क्या बताया था कि आप डोमेन का जो नेचुरल नंबर है उसके दो एलिमेंट मान लीजिए, तो लिखेंगे let X one x two belongs to N. अब चूंकि यहाँ एन दो है तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, एन कौन सा, डोमेन वाला एन है ना, सच दैट ये आप मान के चलते हैं कि F x one is equal to F x two, ये मान के चलते हैं। तो जब इक्वल हो जाएगा तो यानी कि x one square is equal to x two square. ये एक्चुअली वाई है ना, ये, ये जो एक्स वन स्क्वायर क्या है, वाई है, ये वाई इक्वल टू लिखा होता है, ये इसको इक्वल टू आप क्या मानते हैं, वाई। तो ये जो रिजल्ट मिलता है वो कहाँ का एलिमेंट होता है, कोडोमेन का। तो जब हम स्क्वायर रूट लेंगे तो एक्स वन की वैल्यू एक्स टू लिखेंगे या प्लस माइनस एक्स टू लिखेंगे, माइनस नहीं लिख सकते क्योंकि माइनस वहाँ एग्जिस्ट ही नहीं करता, कोडोमेन में माइनस है ही नहीं। तो यानी it is, so it is one one, it is one one या इंजेक्टिव, मतलब उसका होना इंजेक्टिविटी और वो है वो इंजेक्टिव है, वन वन या इंजेक्टिव, ये इंजेक्टिव है, ठीक है। अब ऑन टू की बात करते हैं। ऑन टू को क्या दूसरा नाम दिया है, सर्जेक्टिविटी। देखिए उसके लिए आप क्या करेंगे, जैसा कि हम पिछले क्वेश्चन में बता चुके हैं कि ये एन है, ये एन है, ये एन है, ये एन है, इसमें भी वन टू थ्री टिक टिक टिक, इसमें वन टू थ्री टिक टिक टिक। ऑन टू के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको कोडोमेन के पास जाना पड़ेगा, वहाँ देखना पड़ेगा कि सभी कोडोमेन के एलिमेंट डोमेन के किसी न किसी एलिमेंट के इमेज हैं कि नहीं है। तो हम उसके पास जाएंगे तो हमने कहा ये, ये एलिमेंट क्या कहलाता है, वाई, और ये क्या कहलाता है, एक्स। तो आप क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को वाई मानेंगे। मान लीजिए x square is equal to y, तो एक्स का मान क्या आएगा, रूट वाई आएगा। तो इसका मतलब ये इक्वेशन क्या बन जाएगा, f root y is equal to y. अब ये देखो क्या हर वाई के लिए रूट वाई यहाँ पर है। अगर वन के पास आप पहुंचे, वन का रूट रूट वन जो कि यहाँ एग्जिस्ट करता है। अगर टू के पास पहुंचे तो टू का रूट रूट टू यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं करता। भाई अगर कहें टू किसका इमेज है तो टू रूट टू का इमेज है ना, क्योंकि रूट टू का स्क्वायर करोगे तब टू आएगा। तो आप लिखेंगे for two belongs to natural number, कहाँ का natural number, domain, sorry codomain, नहीं रेंज ना कहिए, रेंज वो तब बनेगा जब वो उसका इमेज होगा। Codomain root two does not belong to natural number, यानी कि डोमेन, ये इसको बिलोंग नहीं करता है, यानी यहाँ पर जो टू है ना वो किसी का इमेज नहीं होगा। ये तो एक एग्जाम्पल है। So it is not onto, so it is
plus वाला sign लगेगा ना सर?
Not on to, यानी ये ऑन टू नहीं होगा, तो ये वन वन होगा लेकिन ऑन टू नहीं होगा, ठीक है। अब जो इसका सेकेंड पार्ट है, देखिए सेकेंड पार्ट, दो तीन पार्ट एक जैसे हैं। इन्होंने कहा ये जेड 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 है, यहाँ पर जेड बोले तो इंटीजर, इंटीजर को आई लगा दे तो जेड क्या बना रहे हैं, आपने पढ़ा है छोटे क्लासेस में। इंटीजर को आई से क्यों नहीं रिप्रेजेंट किया, जेड से क्यों किया? बोले किया, उनकी मर्जी है, नहीं मालूम। इंटीग्रेशन नंबर सिस्टम में कहाँ जाएगा? यह जहलन वर्ड है, एक बुक लिखी गई है, उसका नंबर नंबर वहाँ से आया, नाइन्थ में आपको पढ़ाया गया, नाइन्थ में ये नाम, नाम था। तो जब बात इंटीजर की करेंगे तो यहाँ पर निगेटिव नंबर भी आ जाएगा, माइनस वन माइनस टू ऐसे भी आएंगे ना, यही तो आएगा। अगर आप, अगर ये इंटीजर है तो इंटीजर भी तो आ जाएंगे ना, जेड जेड। आप बिल्कुल सेम क्वेश्चन, वही बिल्कुल सेम लैंग्वेज, आप डोमेन के जेड को आप बिलोंग कराइए और एफ एक्स बराबर करिए, तो यहाँ क्या आ जाएगा, प्लस माइनस एक्स टू आ जाएगा ना। अब तो माइनस हो सकता है। इसका एग्जाम्पल भी आप दे सकते हैं कि भाई अगर मैं एफ वन लिखता हूँ, एफ वन की इमेज क्या होगी, वन का स्क्वायर यानी कि वन। अगर एफ माइनस वन लिखता हूँ तो उसकी वैल्यू भी वन। तो आप क्या देख रहे हैं कि F one is equal to F minus one, but one is not equal to minus one. तो ये किसकी कंडीशन होती है, ये वन वन की नहीं होती है। नहीं, हमें मैनी वन की बात नहीं कर रहे हैं, उनका वन वन है कि नहीं है, तो ये वन वन नहीं है। तो ये भी आप दिखाएंगे और ये इस प्रकार से भी दिखाएंगे, ठीक है। अब इन टू के लिए क्या करेंगे, सॉरी ऑन टू के लिए क्या करेंगे आप, आपने यही एक्स स्क्वायर को वाई माना, ठीक है, एक्स स्क्वायर बोले तो वाई बोले तो ये, इसको एक्स स्क्वायर को वाई माना, तो अब यहाँ पहुंचिए, वन किसकी इमेज है, रूट वन की। रूट वन यहाँ पर एग्जिस्ट करता है, वन भी करता है, माइनस वन भी करता है। वैसे भी वन की भी इमेज वन थी और माइनस वन की इमेज भी वन थी, ठीक है। तो वन की प्री इमेज वन भी है और माइनस वन भी है, लेकिन टू किसकी इमेज है, रूट टू की, और रूट टू यहाँ एग्जिस्ट करता नहीं। तो आप कहेंगे अगर टू को डोमेन को बिलोंग करेगा तो रूट टू को डोमेन को डोमेन को बिलोंग नहीं करेगा, so it is not onto, ये ऑन टू नहीं होगा, ठीक है। बोले आप तो बढ़िया है अपने एन को जड़, अब हम क्या करें, आपको लिखना पड़ेगा सब, नोट करिए। देखिए थर्ड पार्ट में क्या कहा उन्होंने, इसी क्वेश्चन को चेंज किया। उन्होंने कहा अगर ये रियल नंबर होता और ये भी रियल नंबर होता, जरा समझिएगा तब क्या केस होता है यहाँ पर। अब जरा रियल नंबर की सेहत देख लेते कैसा मुंह उसका लगता है। हमसे ये कहा गया वन वन है कि नहीं है, तो आप ये नहीं कहेंगे मैनी वन है, आप कहेंगे वन वन नहीं है, जो आपसे कहा जाए वो है कि नहीं है, मैनी वन की बात ही नहीं कर रहे थे। ये रियल नंबर है और ये रियल नंबर है, इसके पास वन भी होगा, टू भी होगा, थ्री भी होगा, minus one, minus two, root two, सब कुछ होगा, पूरा खानदान, वन बाई टू भी होगा, रूट टू भी होगा, माइनस टू, सब कुछ है, पूरा खानदान है। तो आप जब एक्स वन एक्स टू मानेंगे रियल नंबर में, तो यानी कि जब एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू करेंगे तो x one is not equal to x two, plus minus x two आएगा ना, तो यानी कि यही कंडीशन आ जाएगी, तो ये वन वन नहीं है। ऑन टू पे आ जाओ, ऑन टू पे आप y कोई भी रियल नंबर ले लीजिए, कोई उठाइए, आपको एक मिनट एक मिनट, अगर आपने निगेटिव उठा लिया माइनस टू, माइनस टू के पास पहुंचे कि भैया आप किसके इमेज हैं, किसके साथ आए हो पार्टी में, तो कहेगा हम इधर रूट माइनस टू के साथ आए हैं, और root minus two real number है नहीं, वहीं पकड़ लो साले को, मारो और कह दो पत्तल साफ कर। तो आप लिखेंगे कि अगर कोई निगेटिव रियल नंबर है, अगर हम मान लें कि for minus two belongs to real number, कौन सा रियल नंबर, को डोमेन वाला, ठीक है, तो root minus two does not belongs to R, R बोले तो डोमेन, तो ये ऑन टू नहीं होगा, पॉजिटिव के लिए तो होगा लेकिन निगेटिव रियल नंबर के लिए ये, चूंकि हमसे पॉजिटिव निगेटिव बात की नहीं, तो ये ऑन टू नहीं होगा, ठीक है, नोट करिए इसको। फिर थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि greatest integer function f such that R to R, f such that R to R given by f x is equal to, f x is equal to greatest integer function x is neither one one nor onto. अच्छा, ग्रेटेस्ट इंटीजर Function के बारे में आपने पढ़ा है, पढ़ा है ना, कि आप एक नंबर लाइन बना लीजिए, zero one two three four minus one minus two, इस प्रकार से, है ना। अगर आप ग्रेटेस्ट इंटीजर Function वन लेते हैं तो क्या वैल्यू आएगी, वन आएगी। और अगर वन पॉइंट वन लेते हैं तो इसके पहले जो ग्रेटेस्ट नंबर होगा, तो वन पॉइंट वन के पहले वन ही हो रहा होगा, ठीक है। वन पॉइंट वन पॉइंट नाइन तक क्या वैल्यू आएगी, वन आएगी, और टू पे क्या आएगी, टू आ जाएगी, ठीक है। तो जरा देखिए ध्यान से, पहले तो इसको वन वन देखते ही होगा कि नहीं होगा, वन वन। तो यहाँ पर, अरे यार पूरी बात कंप्लीट हो जाने दिया करिए ना।
पूरी बात कंप्लीट हो जाए तब उसको आप वो करिए। यहाँ पर एक्स वन एक्स टू मान के हम नहीं कर सकते, क्योंकि एक्स वन एक्स टू को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो आप भाई देखिए, जब आप इसकी बात करेंगे, ये इस रियल नंबर की, रियल नंबर मतलब डोमेन की बात करेंगे, तो यहाँ वन भी है, टू भी है, वन पॉइंट वन भी है, वन पॉइंट टू भी है, माइनस वन सब कुछ है, और यहाँ भी सब कुछ है, वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, वन पॉइंट वन भी है, वन पॉइंट टू भी है, सब कुछ है। तो अगर आप यहाँ पर वन पॉइंट वन ले लेते हैं, किसमें, इसको ऐसे लिखेंगे एफ एक्स बराबर ही है ना, तो एफ एक्स आपने लिखा वन पॉइंट वन, मतलब इधर वन पॉइंट वन की इमेज निकाला, तो लिखा क्या जाएगा, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर वन पॉइंट वन, इसकी वैल्यू क्या हो गई वन, यानी वन पॉइंट वन की इमेज क्या है वन। और अगर हम ग्रेटेस्ट इंटीजर वन पॉइंट टू ले लेते हैं तो ग्रेटेस्ट वन पॉइंट टू की वैल्यू क्या होगी वन, इसकी वैल्यू भी वन। तो साफ साफ दिख रहा है कि वन पॉइंट हियर क्या दिख रहा है कि वन पॉइंट वन और वन पॉइंट टू आपस में इक्वल नहीं है, जबकि इनकी दोनों की इमेज सेम आ रही है। अब और ज़्यादा एग्जाम्पल देने की ज़रूरत है नहीं कि कोई एक कंडीशन अगर फॉलो नहीं करेगा तो रूल वहाँ से फेल हो जाएगा, ठीक है। तो it is not one one, it is not one one, it is not one one, ये वन वन नहीं होगा, ठीक है। अब ऑन टू के बारे में बात कर लेते हैं, सुनिए ध्यान से। ऑन टू के बारे में थ्योरेटिकल देखिएगा, यहाँ पर जो नंबर्स आएंगी, जो इमेज होंगे, वो कौन होंगे, केवल इंटीजर। भाई चाहे यहाँ वन पॉइंट वन, वन पॉइंट कुछ भी लिखो, लेकिन को डोमेन के जो इंटीजर्स होंगे वही तो इमेज होंगे केवल। यानी in codomain, in codomain, codomain only integers are, only integers, वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। Integers are the images, are the images, और जो नॉन इंटीजर हैं वो दे आर नॉट इमेजेस। तो इसका मतलब ये ऑन टू है, भयंकर रूप से नहीं है, क्योंकि वन पॉइंट वन रूट टू टप्पा मारे बैठे रहेंगे, ओए मैं किसी की इमेज नहीं हूँ, क्या हम ऐसे बैठे हैं, नहीं तो ऐसे बैठे रहो। So it is not onto, so it is not onto, ये ऑन टू साहब भी नहीं है, ऐसा आंटी जैसा लग रहा हो, ये ऑन टू नहीं है, नोट करिए। अगला Function कह रहा है कि f such that R to R, real number to real number, यानी कि डोमेन के एलिमेंट भी पूरी बिरादरी नंबरों की और कोडोमेन के भी पूरी बिरादरी, और एफ एक्स बराबर मॉड एक्स।
मॉड एक्स के बारे में इन्होंने एक्सप्लेन किया, आप पहले से जानते हैं मॉड एक्स क्या होता है, ठीक है। मॉड एक्स को आप चाहें तो लिख भी सकते हैं मॉड एक्स क्या होता है। मॉड एक्स की डेफिनेशन आप जानते हैं कि मॉड एक्स एक्स होता है if x is greater or equal to zero, और माइनस एक्स होता है if x is less than zero. अब आप यहाँ पर एग्जाम्पल देख के बता सकते हैं, मतलब हर जगह एक्स वन एक्स टू की जरूरत नहीं पड़ती है। देखिए ये है आपका डोमेन साहब, ये है आपका को डोमेन साहब, ये है रियल नंबर, ये है ये one two three up to root one, root one का है सर, ठीक है, minus one minus two root two, ये सब हो गया। अच्छा बाद वाले नंबर बेचारे इंतजार ही किया करते हैं, बोले हम तक तो नाश्ते नहीं पहुँचे थे, root ninety nine hundred two hundred बेचारे केवल इंतजार क्या करते हैं। यहाँ भी आपके one two three up to minus one minus two up to tick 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 बहुत सारे हैं। देखो अगर आप वन की इमेज निकालना चाहें, मैं वन वन की बात करने जा रहा हूँ, अगर मैं वन की इमेज निकालना चाहूँ तो क्या निकलेगा, मॉड ऑफ वन यानी कि वन। और अगर आप माइनस वन की इमेज निकालें तो माइनस वन का मॉड। अब आप कहेंगे साहब माइनस में तो आपने कहा माइनस वैल्यू आएगी, सही हमने कहा माइनस आएगी, लेकिन एक्स क्या लिखा जाएगा, माइनस वन लिखा जाएगा, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ऐसे लिख दें, सही है, ये गलत है, नो साइन, ये भी वन आएगा। तो आप क्या देख रहे हैं कि डोमेन के दो एलिमेंट वन और माइनस वन दोनों की इमेज सेम, तो आप लिखेंगे here f one is equal to f minus one but one is not equal to minus one, so it is not onto, it is not one one. Onto कहाँ से आ गया, ये वन वन नहीं होगा। ऑन टू के बारे में बात कर लेते हैं। ऑन टू के बारे में देख रहे हैं कि को डोमेन के जो पॉजिटिव नंबर्स हैं वो इसके इमेज होंगे, यहाँ का कोई भी नेगेटिव नंबर इसका इमेज नहीं होगा। तो आप लिखेंगे ऑन टू के बारे में क्या लिखेंगे, फॉर ऑन टू, ऑन टू में क्या लिखेंगे कि in codomain no negative number is the image of any element of domain. मतलब इसका कोई भी नेगेटिव नंबर इसका इमेज नहीं होगा। तो निगेटिव टप्पा मारे बैठे रहेंगे कि शायद पूरी पहुंचे यहाँ तक, हम भी किसी की इमेज होते, ठींगा होते, मैडम कहाँ से तुम हो जाओगे। तो it is भयंकर रूप से not on to, ये not on to है, यानी ना तो वन वन है ना तो ऑन टू है। ये दूसरा नाम क्या कह सकते हैं, अगर वन वन नहीं है तो, अगर पूछेगा तो ये मैनी वन है और ये इन वो इन टू है, ठीक है, नोट करिए। ये लैंग्वेज लिखेंगे आप ऑन टू की जो हम बोले हैं। सिक्स क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि एक सेट है ए वन टू थ्री और एक सेट बी है चार पाँच छः सात और ये Function है one four two five three six. और क्वेश्चन कह रहा है कि ये Function है from A to B, show that f is one one. तो यानी ये f such that A to B है। चूँकि हमको यहाँ पर चूँकि वैल्यू दी हुई है, ऑर्डर पेयर दिया हुआ है, तो हम एरो डायग्राम से बना लेंगे, एरो डायग्राम शो कर देंगे। एरो डायग्राम में क्या है, ये ए है, ये बी है, ये ए है, ये बी है, वन टू थ्री है, फोर फाइव सिक्स सेवन है, वन की इमेज फोर के साथ है, टू की इमेज फाइव के साथ है, थ्री की इमेज सिक्स के साथ है। तो आप लिखेंगे all the elements of domain are having the distinct image in codomain, so it is one one. अगर ऑन टू की बात करेंगे तो seven is not the image, so it is not onto. Into की बात करेंगे because seven is left, so it is into. थोड़ा अगर करेंगे तो, अगर आपसे व्हाट इज योर नेम, तो पता लगा my name is, my father's name is, my बाबा, नहीं पूछा गया। आपसे जो बोला जाए उसी की बात करिए केवल, ठीक है। माय फादर नेम वाज, पता चला कि इस जगह वाज लगा के गलत हो गया। <laughs> गलत भाई क्यों बताया आपने? <laughs> ठीक है, तो ये हो गए क्वेश्चन। कल आपके बारे में बात करेंगे डोमेन वगैरह, ठीक। हेलो बच्चों, अजीब लग रहा होगा ना कि वीडियो के बीच में हेलो कहाँ से आ गया, अभी तो स्टार्टिंग से जनरली पढ़ा रहे थे। देखिए ये वीडियो जो है ये हम class twelfth maths NCERT exercise 1.2 हम डिस्कस कर रहे थे। वो चूँकि ऑफलाइन में क्लास जो हमारी हो रही थी उसमें रिकॉर्ड किया गया है, ठीक है। <clears throat> अब सिंपल सी बात, जिसमें आप ऑफलाइन पढ़ा रहे होते हैं तो कुछ क्वेश्चन आप ओमिट कर देते हैं बच्चों के लिए, और उस समय बना नहीं पाया। बीच में हम मर्ज करें हर एक क्वेश्चन को, टाइम बहुत लगेगा, हर एक क्वेश्चन को अलग अलग वीडियो बनाएं, फिर उस बीच में क्वेश्चन लगाएं। इसलिए हमने कहा जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको लास्ट में कर लेते हैं। तो जो क्वेश्चन हो चुके हैं उसमें जो पार्ट बचे हैं उनको हम अब डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन के all the parts, all the part का एक ही पार्ट है, और सेकंड का फर्स्ट सेकंड थर्ड इसके पहले हो चुका है। सेकंड का फोर्थ पार्ट की हम बात करने जा रहे हैं। ये कह रहे हैं F such that N to N एक मैपिंग है और एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब है, तो वन वन ऑन टू है कि नहीं है, इसे प्रूव करना है। थोड़ा प्रैक्टिकली हम समझे, मान लिया ये नेचुरल नंबर है और ये नेचुरल नंबर है, है ना, ये नेचुरल है और ये नेचुरल है, ये one two three four five six, ये one two three four five six seven eight, tick tick tick. अगर हम एक्स को वन लिखेंगे तो वन का क्यूब वन होगा, यानी वन का वन से इमेज होगा। टू लिखेंगे तो टू का एट के साथ आएगा, दो दूनी चार दूनी आठ। तो ये नंबर्स जो आपके रास्ते में है ना, दो तीन चार पाँच छः, ये किसी के इमेज नहीं है, तो वन वन ऑन टू तो नहीं हो गया। लेकिन मैथमेटिकली कैसे करेंगे, देखिए पहले हम वन वन की बात करते हैं।
वन वन तो दिख रहा है कि सभी एलिमेंट के अलग अलग इमेज बन रहे हैं, ठीक है। तो आप एरो डायग्राम से भी शो कर सकते हैं, लेकिन मैथमेटिकली क्या करते हैं, हमने बताया था कि यहाँ पर दो एलिमेंट मानते हैं एक्स वन और एक्स टू, ठीक है। हमने माना कि let x one x two belongs to N. कौन सा एन? ये डोमेन वाला एन है, ये ध्यान रखिएगा, ये कौन सा एन है? ये डोमेन वाला एन है, ठीक है। कैसा ये है? सच that हमने ऐसा माना है कि दोनों की इमेज जो है वो एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू हमने मान लिया दोनों की इक्वल है, यानी x one cube is equal to x two cube. तो जब इसमें आप क्यूब रूट करेंगे तो x one is equal to x two आएगा, और ये कंडीशन किसकी होती है? So it is one one, so it is one one, ठीक है। अब ऑन टू का जैसा कि प्रोसीजर अप्लाई कर रहे थे हम बार बार, ऑन टू में क्या करते हैं, इसको y मानते हैं, y बराबर एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब, यानी एक्स क्यूब को किसके इक्वल मान लिया, y के इक्वल। तो यहां से x का मान क्या आएगा, क्यूब रूट ऑफ y। तो यानी आप यहां पर रखेंगे तो आएगा f of cube root of y is equal to y. हमने क्या बताया था, y ये होता है ना, y के पास चलते हैं और वह हर एक एलिमेंट से पूछते हैं कि भाई आप किसके इमेज हो। देखो मैं y के पास चल रहा हूँ, ten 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 y के पास आ गया। मैं टू के पास पहुंचा, यानी y को टू लिया हमने, यानी y को हमने टू लिया। हमने कहा आप किसके इमेज हैं, अगर y को टू हुए तो यहाँ क्यूब रूट ऑफ टू आएगा ना, यानी दो की पावर एक बटे तीन आएगा। क्या ये नेचुरल नंबर है? नहीं है। इसका मतलब कोडोमेन के दो के लिए यहाँ कोई भी प्री इमेज नहीं है, यानी दो किसी का इमेज नहीं है। तो आप लिखेंगे for two belongs to y implies two की power one by three does not belongs to N, N means domain, so it is not onto, it is not onto, ये ऑन टू नहीं होगा। और जो ऑन टू नहीं होगा वो ऑन टी होगा, नहीं सॉरी इन टू होगा, तो इन टू हो जाएगा अगर इन टू प्रूफ करने के लिए किया जाए, ठीक है। किसी एक को चेक कर लो। हमने दो से कहा आप किसकी इमेज हो, उसने कहा भैया इधर तो टू की पावर वन बाई थ्री की इमेज हम है, और टू पावर वन बाई थ्री domain में था ही नहीं, जब था ही नहीं तो इमेज कहाँ से आ गई, ठीक है। तो ये किसी की इमेज नहीं होगा, ठीक। तो ये आपका फोर्थ पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट जो इसका फिफ्थ पार्ट है वो कह रहा है एन टू जेड अगर मैपिंग है, मतलब इधर जो डोमेन है वो नेचुरल नंबर है और को डोमेन इंटीजर है, तब क्या होगा? तो देखिए फिर आप डोमेन में दो एलिमेंट मानेंगे और फिर x one equal x two आ जाएगा। भाई वन की इमेज तो अभी भी वन है ना, टू की इमेज अभी भी एट है, तो यानी कि आपका वन वन तो है। अच्छा, ऑन टू के लिए फिर वही चीज़, आप उधर जाएंगे वाई के पास, फिर टू मिलेगा, टू की फिर हम पूछेंगे भाई आप किसकी इमेज हैं, तो फिर कहेगा टू की पावर वन बाई थ्री, जो कि यहाँ पर नहीं है, मतलब नेचुरल नंबर में नहीं है, रियल नंबर होता तो हो जाता, तो इसलिए ये ऑन टू भी नहीं होगा। तो ये दोनों ही पार्ट के सेम प्रोसीजर हैं, वो केवल समझाने के लिए आपने बनाया है, ठीक है। क्वेश्चन फिफ्थ, फोर्थ क्वेश्चन इसके पीछे हो चुका है, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है कि भाई F such that R to R, real number to real number, और ये सिग्नम Function होता है। अगर आपने Function एलेवेंथ में पढ़ा होगा तो वहाँ सिग्नम Function था कि देखिए अगर x का मान आप जीरो से बड़ा लिखते हैं तो हमेशा वन आएगा, अगर x का मान जीरो से बराबर लिखते हैं तो जीरो आएगा, और जीरो से बड़ा लिखते हैं, दोनों एक साथ लिख दिए क्या, जीरो से छोटा लिखते हैं तो हमेशा माइनस वन आएगा। तो बताना ये है वन वन ऑन टू है कि नहीं है, ये ना तो वन वन है ना तो ऑन टू है। पहले हम बात करते हैं फॉर वन वन की, फॉर वन वन की। देखो ध्यान से, जीरो से बड़े दो नंबर आप मानो, कोई भी दो नंबर मानो, तो आप वन मानो तो एफ वन की वैल्यू क्या होगी, जीरो, क्योंकि एक्स का मान अगर जीरो से बड़ा लेते हैं तो Function की वैल्यू क्या आती है, वन। क्या लिख रहा हूं भाई, एफ वन वन हो जाएगा। अगर वन टू मानो, एफ टू भी वन हो जाएगा। तो जीरो से बड़ा चाहे जो नंबर लो, one two three four, real number one point one कुछ भी लो, हमेशा क्या आएगा, वन आएगा ना। तो यहाँ पर F one is equal to F two है, जबकि जो कि वन के इक्वल है, लेकिन वन टू के इक्वल नहीं है, ये वन ये टू के इक्वल नहीं है, ये ना लिखिए कंफ्यूज हो जाओगे। So it is not one one, it is not one one. अब देखो ऑन टू के लिए आप यहाँ वाई वाई मानने की जरूरत नहीं है, समझने की कोशिश करिएगा। ये आपका रियल नंबर है, ये आपका रियल नंबर है, ये रियल नंबर है, ये रियल नंबर है, यहाँ वन है, टू है, थ्री है, फोर है, है माइनस वन है, माइनस टू है, अंडर रूट टू है, वन बाई टू, बहुत सारे नंबर है। यहाँ भी वन है, टू है, थ्री है, फोर है, माइनस वन है, माइनस टू है, है, जीरो भी रास्ते में है, है, रूट टू है, वन बाई टू है। देखो एक्स का मान आप वन लोगे यानी जीरो से बड़ा तो इसकी इमेज वन, टू लोगे तो इसकी इमेज वन, थ्री लोगे इसकी इमेज वन, मतलब जीरो से बड़े जो भी नंबर होंगे सबकी इमेज वन, ठीक है। यहाँ जीरो लोगे तो जीरो की इमेज जीरो, और वन से छोटा नंबर लोगे माइनस में तो इसकी माइनस वन, माइनस टू की माइनस वन, यानी कि कोडोमेन, कोडोमेन, ये कोडोमेन है ना, में वन, जीरो और माइनस वन को छोड़ करके कोई भी नंबर किसी का इमेज नहीं है। यानी आप लिखेंगे in codomain, in codomain only minus one, zero and one are the images, are the images and rest are not, rest are not, so it is not onto, so it is not onto. ये भयंकर रूप से ऑन टू नहीं है ना, तीन एलिमेंट को छोड़ के सब बैठे टप्पा मारे हैं कि शायद मेरा नंबर आएगा, मेरा नंबर आएगा। राइटिंग थोड़ा गंदी है, समझने की कोशिश करिएगा, मैंने बोल दिया इसीलिए, ठीक है। This is question number fifth. Six question number already बताया जा चुका है। अब हम बात करने जा रहे हैं सेवेंथ क्वेश्चन की। सेवेंथ का फर्स्ट पार्ट कहता है कि Function are to are है, मतलब डोमेन के एलिमेंट भी रियल नंबर है और को डोमेन के एलिमेंट भी रियल नंबर है। रियल नंबर आप जानते हैं, रूट में नेगेटिव ना आए और कुछ भी आ जाए, अगड़म पगड़म तगड़म, सब रियल नंबर होते हैं, ठीक है। ये वन वन ऑन टू प्रूव करना है, है कि नहीं है। पहले वन वन की बात करते हैं। वन वन के लिए हमने क्या बताया कि आप एक्स वन एक्स टू दो एलिमेंट मान लीजिए रियल नंबर में, कौन से रियल नंबर में, डोमेन में, भाई दो रियल है ना। और ये कैसे मानेंगे आप, ये मान के चलेंगे कि f x one is equal to f x two, कि दोनों के इमेज सेम है, और जबकि दो एलिमेंट के इमेज सेम होते हैं तो वो वन वन नहीं होता है, लेकिन आपने मान लिया। तो बाद में यहाँ जब वैल्यू रखेंगे तो आएगा three minus four x one is equal to three minus four x two. जब इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा x one is equal to x two, so it is one one. हमने कई बार इसका कॉन्सेप्ट बताया है, तो उसको आप <clears throat> समझ, समझ रहे होंगे हम क्या कहना चाहते हैं। अब ऑन टू के बारे में बात करते हैं। फॉर ऑन टू, ऑन टू के लिए हमने क्या कहा, ऑन टू के लिए इस, इसको आप वाई मान लेते हैं। क्योंकि ऑन टू के लिए हमने क्या कहा, हमको को डोमेन के पास जाना पड़ेगा और को डोमेन से पूछना पड़ेगा उनके एलिमेंट के कि आप किसके इमेज हैं। तो आपने क्या किया है, थ्री माइनस फोर एक्स को वाई माना है, तो यहाँ से एक्स का मान क्या निकलेगा, three minus y upon four is equal to x. तो यहाँ रखेंगे जब आप <clears throat> तो आएगा f three minus y upon four is equal to y. जरा समझने की कोशिश करो, यहाँ पर कोई भी रियल नंबर लो, कोई भी नंबर लो, टू ले लो, तो ये आएगा three minus two upon four यानी वन अपान फोर, वो भी रियल है कि नहीं है। वाई की चाहे जो वैल्यू यहाँ रखो आपको रियल मिलेगा। तो आप लिखेंगे for all y belongs to real number implies three minus y upon four also belongs to real number, so it is onto, it is onto. Y की हर रियल वैल्यू के लिए यहां पर एक्स, ये एक्स है ना एक तरीके से, ये डोमेन का एलिमेंट है ना, तो यहां पर आपको कोई ना कोई नंबर मिलेगा। तो ये किसी कंडीशन होती है, ये ऑन टू की कंडीशन होती है, इसलिए ऑन टू होगा, ठीक है। अगला है f such that R to R f x बराबर वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब इसको वन वन करने के लिए क्या करेंगे, for one one, for one one, देख लेंगे, मुश्किल है। देखिए क्या करेंगे आप, वही पिछला वाला part, x one x two belongs to R. ये बहुत जल्दी बता रहे हैं क्योंकि कंसेप्ट क्लियर होगा आपका। अगर क्लियर हो गया, हाँ सब क्लियर तो गड़बड़ है, क्लियर होना चाहिए। ये आर कौन सा है, डोमेन में। ये मतलब लगभग लगभग एक तरीका सबका है, such that f x one is equal to f x two, यानी x one one plus x one square is equal to one plus x two square, तो x one is equal to आएगा plus minus x two, so it is not one one. जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, थोड़ा एक एग्जाम्पल भी दे सकते हैं कि अगर मैं वन की इमेज निकालता हूं तो वन प्लस वन स्क्वायर टू आएगा। अगर अब माइनस वन की इमेज निकालता हूं तो माइनस वन का स्क्वायर करोगे तब भी प्लस आएगा, तब भी टू आएगा। तो आप क्या देख रहे हैं यहां पर, आप ये देख रहे हैं कि एफ वन और एफ माइनस वन तो इक्वल हैं, लेकिन one is not equal to minus one, so it is not one one, it is many one. Many one का भी एक केस हो गया जाकर के। अब ऑन टू की बात करते हैं। हाँ, अगर ये नेचुरल नंबर होता तो नेचुरल नंबर, ये अगर नेचुरल नंबर होता, ध्यान समझिएगा, तो नेचुरल, भाई ये जो आपने एक्स वन एक्स टू माने वो नेचुरल, वो डोमेन के माने है ना, तो अगर डोमेन नेचुरल नंबर होता तब ये प्लस माइनस नहीं लिखते, क्योंकि नेचुरल नंबर में माइनस नंबर एग्जिस्ट नहीं करते, ठीक, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऑन टू के लिए क्या करते हैं, जो तरीका होता है, आप इसको y मानेंगे, वन प्लस एक्स स्क्वायर की वैल्यू y मानेंगे, तो x का मान क्या आएगा, under root y minus one, है ना। तो यहां रखेंगे तो f under root y minus one is equal to y. जरा समझिएगा, अगर आप y domain का, को डोमेन का एलिमेंट है और ये आपका डोमेन का एलिमेंट है, आप को डोमेन के पास जाइए, ये आपका रियल नंबर है, ये आपका रियल नंबर है, ये रियल नंबर है, ये रियल नंबर है, ये वन टू थ्री माइनस वन ऐसे है, ये one two three minus one root सब नंबर होंगे। अगर यहाँ का नंबर आप जीरो के पास जाके देखो, आप जीरो से कहिए, हाँ एक मिनट, जीरो से बात करिए और जीरो से कहिए कि देखो अब y का कोई भी नंबर वहां से यहां से ले लूं, अगर आप उस उसको वन से छोटा लेते हैं, अगर आप वन से छोटा लेते हैं मतलब जीरो ले लो, for y is equal to zero, zero ले लो, यहाँ का जीरो ले लो, और जीरो से कहो कि आप किसके इमेज हैं, तो भाई कहेगा जीरो माइनस वन, तो y zero करेंगे तो root y minus one is not real ना, ये रियल तो होगा नहीं, यानी ये डोमेन को बिलोंग नहीं करेगा, डोमेन को बिलोंग नहीं करेगा, so it is not onto, it is not onto. समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? आप एग्जाम्पल भी ले सकते हो, ऑन टू के लिए कोई एक एग्जाम्पल काम चलेगा, ठीक है। अगर आप इसको करते हो तो ये जीरो माइनस वन आएगा ना, तो ये तो रूट के अंदर निगेटिव आ गया, और रूट के अंदर निगेटिव कैसी संख्या होती है, इमेजिनरी, सो ये रियल नंबर नहीं होगा, ये ऑन टू नहीं होगा। This is seven second question.
देखिए एट्थ क्वेश्चन कह रहा है कि F such that A cross B is equal to B cross A, मतलब ये जो ए क्रॉस बी का B cross A equal to नहीं है, ये इमेज, ये Function है, यानी ये ऑर्डर पेयर लिखा है ना, ऑर्डर पेयर कार्टेशियन प्रोडक्ट के फॉर्म में है। तो ए क्रॉस बी का बी क्रॉस ए से ये रिलेशन दिया हुआ है, तो प्रूफ करना है, और ये किस प्रकार से कि एफ ए बी बराबर बी ए, तो प्रूफ करना है कि ये वन वन ऑन टू होगा कि नहीं होगा। समझने की कोशिश करिए, थोड़ा टेक्निकल है। ऑर्डर पेयर है ना, अगर मैं एक सेट ए ले लूं, देखिए सेट वेट मैं नहीं लेता हूं, मैं वन वन प्रूव करता हूं। देखो ध्यान से, पहले एक चीज समझ लीजिएगा, ये सेट ए है, थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लिखना पड़ेगा, इससे थोड़ा सा इस सेट को, इस एरो वाले रे डायग्राम को, एरे ने को एरो डायग्राम को थोड़ा बड़ा बनाइए, ठीक है। जैसे यहाँ पर मान लेते हैं ए के एलिमेंट मान लेते हैं वन टू थ्री, ठीक है, और बी के एलिमेंट मान लेते हैं टू थ्री फोर। तो पहले तो आप ए क्रॉस बी निकालोगे तो क्या निकलेगा, वन टू निकलेगा, वन थ्री निकलेगा, वन फोर निकलेगा, टू टू निकलेगा, टू थ्री निकलेगा, टू फोर निकलेगा, और थ्री टू निकलेगा, थ्री थ्री निकलेगा और थ्री फोर निकलेगा, है ना, ये निकलेगा ना। अगर आप, आप बी क्रॉस ए निकालते हैं तो यहाँ पर आपका उल्टा हो जाएगा, टू वन निकलेगा, टू टू आएगा, टू थ्री आएगा, थ्री वन आएगा, थ्री टू आएगा, थ्री थ्री आएगा, फोर वन आएगा, फोर टू आएगा और फोर थ्री आएगा ना। अब देखो, यानी यहाँ पर वन टू ये सब इसमें है, ए क्रॉस बी इसमें है और बी क्रॉस ए उसमें है। और कह रहे हैं रिलेशन कैसा है, वन टू का जो रिलेशन है वो यहाँ के टू वन से है, मतलब देखिए वन टू के बराबर है, टू वन के बराबर है। अगर यहाँ पर कहेंगे वन थ्री का रिलेशन तो यहाँ के थ्री वन से है, एफ ना लिखिएगा, ठीक है। अगर टू फोर का रिलेशन तो यहाँ के फोर टू से है, ऐसा बोल रहे हैं, क्योंकि एक पहला एलिमेंट इसके इक्वल है और दूसरा एलिमेंट इसके इक्वल है, यानी ए इधर आ गया बी इधर आ गया, ऐसा रिलेशन दिया गया है। तो इसमें कहा गया है ये वन वन ऑन टू होगा कि नहीं होगा। देखिए ये तो मैंने एग्जाम्पल समझाया, अब क्वेश्चन पे आते हैं। तो वन वन के लिए क्या करना पड़ेगा, फॉर वन वन करना क्या पड़ेगा, जरा ध्यान से समझिएगा, जानबूझ के मैंने समझाया। यहां पर दो ऑर्डर पेयर मानने पड़ेंगे, एक ऑर्डर पेयर हम यहां पर मानेंगे ए वन बी वन और यहां पे मानेंगे ए टू बी टू। इसकी इमेज बनाएंगे यहां पर और इसकी इमेज यहां बनाएंगे और हम कहेंगे दोनों इमेज सेम है, ठीक है। लेकिन बाद में प्रूफ कर देंगे कि जो A one B one A two B two हमने निकाला है ना, ये दोनों अलग अलग नहीं होकर के एक ही है, ये हमको करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले हम मान लेते हैं कि let A one comma B one and A two comma B two belongs to A cross B. ये दो ऑर्डर पेयर हैं, ये ए क्रॉस बी है ना, ये ए क्रॉस बी है और ये बी क्रॉस ए है। तो हमने माना कि ए वन बी वन और A two B two A cross B को बिलोंग करते हैं, सच that इनकी जो इमेज है ना F A one B one वो किसके इक्वल है, F A two B two के इक्वल है। ये हमने मान लिया, ठीक। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है B one comma A one is equal to B two comma A two, इस रूल के हिसाब से। अच्छा, जब दो ऑर्डर पेयर इक्वल होते हैं तो याद करिए आप एलेवेंथ क्लास में ये कहा गया था अगर दो ऑर्डर पेयर इक्वल होंगे तो उनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल होते हैं, ए सी के इक्वल होगा और बी डी के इक्वल होगा। यानी यहां पर बी वन किसके इक्वल होगा, बी टू के, और ए वन किसके इक्वल होगा, ए टू के। यानी कि जो आप A one B one A two B two मान रहे हो ना, तो ए वन बी वन और ए टू भी ए वन है और बी वन भी बी, बी टू भी बी वन है। इसका मतलब यहां पर क्या देख रहे हैं कि A one B one is equal to A two B two, ये दोनों इक्वल हैं भाई, ठीक है। ए वन ए टू के इक्वल है, बी वन बी टू की इक्वल है। यानी कि आपने जो अलग अलग एलिमेंट माने हैं वो अलग अलग ना होकर के एक ही एलिमेंट है। सो इट इज वन वन। समझ में आ गई बात, इट इज वन वन, ये वन वन होगा, ठीक। अब हमको यहाँ पर ऑन टू प्रूफ करना है, तो ऑन टू के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पर जाना पड़ेगा और कोई ऑर्डर पेयर उठाना पड़ेगा। अगर आप ऑर्डर पेयर टू वन उठाओगे तो टू वन के लिए वन टू यहाँ एग्जिस्ट करेगा करेगा। अगर वहां टू वन बी क्रॉस ए में है तो one two A cross B में होगा ही होगा, ठीक है। तो ऑन टू के लिए हम क्या करेंगे, ऑन टू हम वहां पर बी क्रॉस है ना, वहां पर एक एलिमेंट बिलोंग कराते हैं। लेट बी कॉमा ए, कोई भी एलिमेंट है ना, वो बी क्रॉस ए को बिलोंग करता है। तो अगर B cross B comma A A cross B को, सॉरी बी क्रॉस ए को बिलोंग करेगा तो भैया ए कॉमा बी तो ए क्रॉस बी को बिलोंग करेगा करेगा नहीं करेगा। इसका मतलब ये हुआ जाकर के कि ए क्रॉस बी इसके लिए, सॉरी ए कॉमा बी इसके लिए ए क्रॉस बी में रखा होगा ना, और जब रखा होगा तो ये इसकी इमेज होती है। इसका मतलब सच that ये कैसा होगा कि एफ ए बी बराबर बी कॉमा ए होता है। तो इसके हर एक ऑर्डर पेयर के लिए टू कॉमा वन के लिए वन कॉमा टू यहाँ होगा, क्योंकि आपने पलट पलट दिया, और वन कॉमा टू के लिए जो Function है वो टू कॉमा वन होता है। इसका मतलब इस सब ऑर्डर पेयर के लिए ऐसी कंडीशन पॉसिबल हो जाएगी। So it is onto, so it is onto, ये ऑन टू होगा, ठीक है। तो this is question number eight है। आप एग्जाम्पल शो कर सकते हैं, लेकिन मैथमेटिकली ऐसे ही प्रूफ करेंगे इसको ए बी मान करके।
देखिए नाइन्थ क्वेश्चन थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है, है ना, और ये बता कह ये रहा है कि नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में एक मैपिंग है और एफ एन की वैल्यू अगर वो एन ऑड है नंबर तो एन प्लस वन बाई टू है और एन इवन है तो एन बाई टू है। तो प्रूफ करना है, दिखाइए कि ये बाइजेक्टिव है कि नहीं है, यानी कि वन वन ऑन टू है कि नहीं है। वन वन भी प्रूव करना और ऑन टू भी करना है, ठीक है। पहले वन वन के बारे में बात करते हैं। वन वन, वन वन के दो तरीके इसमें होते हैं। एक तो एग्जाम्पल लेके चल दीजिए, ठीक है, कोई एक एग्जाम्पल लो काम चल जाएगा, हमको पूरा प्रूफ करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर, अगर इसके दो एलिमेंट एक ही का एक ही से इमेज बना दें तो वन वन अपने आप नहीं होगा, ठीक है। हमने मान लिया कि देखो ये नेचुरल नंबर है और ये भी नेचुरल नंबर है, हैं? ये भी नेचुरल नंबर है और ये भी नेचुरल नंबर है। इसके पास भी वन टू थ्री फोर फाइव है, इसके पास भी वन टू थ्री फोर फाइव है। और जब यहाँ वन लिखेंगे, जब यहाँ, यहाँ का वन लिखेंगे, वन ऑड है ना, तो यहाँ पर वन लिखेंगे, one plus one by two. और जब यहाँ टू लिखेंगे तो टू इवन यहाँ लिखेंगे। देखिए अगर मैं एफ वन निकालता हूँ, वन बोले तो डोमेन का एलिमेंट, तो वन कहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखो, तो ये वन प्लस वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि वन आ गया, यानी वन की इमेज क्या आ गई, वन आ गई। अगर मैं एफ टू निकालता हूँ, यानी एन को टू रखता हूँ, तो टू कहाँ रखना पड़ेगा, यहाँ रखना पड़ेगा, तो ये टू बाई टू हो जाएगी, ये भी वन आ गई, यानी इसकी इमेज भी क्या हो गई, वन आ गई। इसका मतलब ये हुआ, यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, यहाँ पर F one is equal to F two है, लेकिन one is not equal to two, so it is not one one, it is not one one. वैसे तो ये अगर वन वन ऑन टू होगा तब बाइजेक्टिव होगा, जब वन वन ही नहीं है तो ये बाइजेक्टिव नहीं होगा, इतने लिख दो काम चल जाएगा। लेकिन बाइजेक्टिव के लिए ऑन टू प्रूफ कर लेते हैं। मान लिया आपको one one on to proof करना होता तो क्या करते हैं आप इसी क्वेश्चन को, तो वन वन तो नहीं है। हम एक्स वन एक्स टू माने काहे के लिए माने, हम मान सकते हैं कि एक्स वन एक्स टू इसके दो एलिमेंट लेंगे, दोनों, दोनों इवन होंगे तब क्या होगा, दोनों ऑड होंगे तब क्या होगा, एक इवन एक ऑड होगा तो क्या होगा। काहे के लिए करें भाई, कोई दो एलिमेंट का अगर इमेज सेम आ जाता है तो वन वन होता ही नहीं है, काम खत्म हो गया। अब मैं ऑन टू के बारे में बात करने जा रहा हूं। देखिए ऑन टू में करते क्या थे आप, ये y होता था ना, इसको कुछ मान लेते थे y, ये तरीका था ना। तो देखिए यहां पर दो केस आएंगे ऑन टू के लिए, एक बार n odd है तब क्या होगा, एक बार n even है तब क्या होगा। When n is odd, when n is odd, n is odd का मतलब यहां वैल्यू रखी जाएगी तो ये यहां पर रखेंगे। तो ऑड नंबर में n को क्या लिखते हैं, टू आर प्लस वन या टू आर माइनस वन। तो यहां पर n minus one by n plus one by two odd क्या मानेंगे, two r minus one, two r plus one, कुछ भी मान सकते हो, टू आर माइनस वन मानो चाहे टू आर प्लस वन मानो, ठीक है। तो यहां से n की वैल्यू क्या निकलेगी, four r plus two minus one, यानी n आ जाएगा four r minus four r plus one.
यहां रखो तो इसका मतलब F four R plus one is equal to two R plus one, ये तो आएगा। अब देखो आर को कुछ भी लिखो, आर को कुछ भी लिखो, यहां पर ऑड नंबर आएगा, यहां भी तो कुछ आएगा ना। अगर आर को वन लिखा आपने तो वन के लिए यहाँ क्या आएगा, one into two plus one three आएगा, यहाँ चार दूनी आठ एक नौ आएगा, तो थ्री के लिए यहाँ नाइन आएगा, आ रहा नहीं आ रहा है। तो यानी आप क्या लिखेंगे, for all R belongs to natural number, four R plus one also belongs to natural number, so it is onto, it is onto, ये यहाँ पर ऑन टू होगा, ठीक, यानी ये ऑन टू की कंडीशन को फॉलो कर रहा है, ठीक। अब सेकेंड केस लेते हैं, ये तो फर्स्ट केस हो गया जाकर के। सेकेंड केस में क्या कहा गया, when n is even, when n is even, और इवन में जो एन की वैल्यू है वो क्या मानी जाती है, टू आर। तो मैंने यहाँ एन बाई टू को क्या मान लिया, टू आर, तो एन का मान क्या आ गया, फोर आर. तो यहाँ रखेंगे तो F four R is equal to two R. अगर आर को कुछ भी रखिए आप, आर को जैसे वन लिखिए आप, तो टू आएगा, टू आएगा तो यहाँ पर क्या आएगा, फोर आएगा। आर को टू रखो फोर आएगा, यहाँ एट आएगा। आर की हर वैल्यू के लिए यहाँ पर वैल्यू आपको मिलेगी। For all R belongs to natural number, four R also belongs to natural number, so it is onto, so it is onto. तो ये ऑन टू होगा। तो इस प्रकार से ये वन वन ऑन टू प्रूफ हो गया। वन वन नहीं है, ऑन टू है, लेकिन बाइजेक्टिव नहीं है ये, ठीक है। देखिए एक सेट ए है रियल नंबर का, उसमें थ्री नहीं है, थ्री नहीं है, क्यों नहीं है अभी हम बताएंगे। एक सेट बी है रियल नंबर का, उसमें वन नहीं है, सभी नंबर है, सब रियल नंबर है जितने अगड़म बगड़म तगड़म होते हैं, लेकिन वहां पर वन नहीं है और यहाँ पर थ्री नहीं है। और ए से बी में मैपिंग है और ये एफ एक्स बराबर दिया हुआ है, एफ एक्स बराबर ये, ये वाई होता है ना, यानी ये एलिमेंट ए का होता है, ये पूरा जो रिजल्ट निकलता है वो बी का होता है। अब देखो अगर ए में थ्री होता, अगर ए में थ्री होता तो यहाँ three minus three zero infinity आ जाता, अनडिफाइंड हो जाता, इन्फिनिटी मिलता नहीं, इसलिए थ्री नहीं है। और वन क्यों नहीं, अभी हम बाद में बात करेंगे। तो पहले वन वन के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई वन वन है कि नहीं है। उसके लिए हम क्या करते हैं, दो एलिमेंट इसमें मानते हैं। हमने माना let x one x two belongs to A such that f x one is equal to f x two. हमने कहा ए में दो एलिमेंट हैं एक्स वन एक्स टू, ये दोनों ऐसे हैं कि दोनों के लिए जो Function है, जो इमेज है वो सेम है, यानी कि ये क्या आएगा, x one minus two upon x one minus three is equal to x two minus two upon x two minus three. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व करते हैं। देखो ये इधर लेके जा रहे हैं, एक्स वन का मल्टीप्लाई एक्स टू से गए तो आएगा x one x two minus three से मल्टीप्लाई होगा three x one minus two x two plus six is equal to, इसको इधर ले जाओ, x one x two minus two x two, two x one sorry two x one minus three x two plus six, ये सिक्स से ये सिक्स कट गया, एक्स वन एक्स टू से एक्स वन एक्स टू कट गया, यहाँ क्या बचा minus three x one minus two x two is equal to minus two x one minus three x two. X one को एक तरफ ले आओ, ये माइनस थ्री एक्स वन है और ये माइनस टू एक्स वन इधर आके प्लस का टू एक्स वन हो जाएगा। उधर क्या है, माइनस का थ्री एक्स टू है, ये माइनस प्लस का टू एक्स टू जाएगा, तो minus x one is equal to minus x two, यानी x one is equal to x two. ये किसकी कंडीशन होती है, it is one one, it is one one, ये वन वन होगा। ठीक है, अब ऑन टू के बारे में बात करते हैं। ऑन टू में क्या करते हैं, हम इसको वाई मानते हैं, हम ये वाई किसका एलिमेंट है, वाई एक्चुअली इसका एलिमेंट है, बी का एलिमेंट है, और जो एक्स निकलेगा वो किसका एलिमेंट है, ए का एलिमेंट है। हमको वाई के पास जाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा वहाँ के एलिमेंट यहाँ के इमेज है कि नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम x minus two upon x minus three को क्या मानेंगे, y। अब x का मान y के टर्म में निकालो तो क्या आएगा, x y minus three y is equal to x minus two. अब चूंकि x निकालना है, इस x को इधर ले आओ, x y minus x is equal to three y minus two. यहाँ से y कॉमन ले, यहाँ से x कॉमन ले लीजिए, तो आएगा y minus one is equal to three y minus two. तो x का मान क्या आएगा, three y minus two upon y minus one. Y रखोगे x मिलेगा, y रखोगे x मिलेगा। y किसका एलिमेंट है, b का एलिमेंट है, वहाँ वन नहीं लिखा जा सकता क्योंकि वन लिखोगे y की जगह ना तो इन्फिनिटी आ जाएगी वैल्यू, इसलिए यहाँ पर लिखा है वन नहीं है। तो जब यहाँ रखेंगे यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, f three y minus two upon y minus one is equal to y. देखो ध्यान से, यहाँ पर ए में रियल नंबर है और बी में भी रियल नंबर है, यहाँ पे सब one two three minus one minus two one by two सब यहाँ पर है, यहाँ पर वन नहीं है, यहाँ पर थ्री नहीं है, यहाँ पर वन नहीं है, टू थ्री माइनस वन सब नंबर है। आप बी से कोई भी वाई का मान उठाइए, आपको यहाँ पर वैल्यू मिलेगी, कुछ ना कुछ मिलेगी, ऑल द रियल नंबर्स। वाई की कोई भी वैल्यू रखिए वन को छोड़ करके, वन रख वन रख भी नहीं सकते क्योंकि वन रखेंगे तो नीचे जीरो आ जाएगा और वन उसके पास है भी नहीं। तो आप लिखेंगे for all y minus one belongs to real number implies three y minus two upon y minus one also belongs to real number, so it is onto, so it is onto. समझ में आ रही होगी बात, मतलब को डोमेन का कोई भी एलिमेंट उठाइए आप y का मान और यहां रख दीजिए उठा करके, ये x है ना, तो x आपको मिलेगा, डोमेन में उसकी वैल्यू मिलेगी, यानी कि वहां के हर एलिमेंट का कोई ना कोई इमेज डोमेन के पास है, सो इट इज ऑनटू। ठीक है, ये ऑन टू की कंडीशन हो गई। देखिए ये एलेवेंथ में कह रहा है कि are to are एक Function है और एफ एक्स बराबर एक्स पावर फोर है, तो ये आपका वन वन ऑन टू है कि नहीं, जरा वन वन के बारे में बात कर लेते हैं। उसके लिए क्या होता है, हम अगर हम जनरल बात करें, अभी हम बाद में एग्जाम्पल लेते हैं, हम क्या करेंगे, डोमेन में दो एलिमेंट मानते हैं x one x two belongs to R. R बोले तो डोमेन, क्योंकि यहां पर दो आर है ना। और कैसा ये मानेंगे, सच that कि दोनों की इमेज कैसी है, दोनों की इमेज इक्वल है, यानी x one to power four is equal to x two to power four. और आप जानते हैं अगर इवन पावर है तो जब आप एक्स वन निकालेंगे तो प्लस माइनस एक्स टू आएगी। So it is not one one, it is not one one, ये वन वन नहीं होगा, ठीक है। जैसे अगर मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं, अगर वन की इमेज निकालोगे वन की पावर फोर वन, और माइनस वन की इमेज निकालोगे माइनस वन की पावर फोर फिर भी वन। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एफ वन और एफ माइनस वन इमेज तो सेम है, लेकिन वन और माइनस वन इक्वल नहीं है, सो ये मैनी वन हो गया है, ये वन वन नहीं है। ऑन टू के बारे में बात करते हैं। ऑन टू का तरीका क्या होता है, इसको वाई मानिए, ये ध्यान रखिए इसमें रियल नंबर है, इसमें भी रियल नंबर है, ठीक है। तो आप ऑन टू के बारे में क्या बात करेंगे, ऑन टू के लिए हम क्या करेंगे कि लेट एक्स पावर फोर को वाई मानेंगे ना, तो एक्स का मान क्या आएगा, fourth root of y. Fourth root का मतलब क्या होता है, पावर वन बाई फोर। अब देखो ध्यान से, यहां रखेंगे तो आएगा f y to power one by four is equal to y. अगर वाई निगेटिव रख दोगे तो y to power one by four imaginary हो जाएगा, ठीक है। तो आप लिखेंगे for all y negative, y to power one by four is imaginary, four is imaginary, ये इमेजनरी हो जाएंगे और ये बिलोंग नहीं करेंगे आर को, कहां पर, डोमेन में। तो यानी कि निगेटिव एलिमेंट जो कोडोमेन का होगा वो किसी की इमेज नहीं होगा, क्योंकि उसकी इमेज होने के लिए इधर इमेजनरी नंबर होना चाहिए। So it is not onto, so it is not onto, यानी ये ऑन टू भी नहीं है, ये वन वन भी नहीं है, यानी ये मैनी वन है और ये इन टू है। This is question number eleventh. Twelfth में तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बार आप लगा चुके हैं। F such that R to R, f x बराबर थ्री एक्स, ये अपने आप करिएगा। हम क्या करेंगे, वन वन के लिए क्या कंडीशन हम लिखेंगे, हम डोमेन में दो एलिमेंट मानेंगे x one x two, x one x two belongs to R, R बोले तो डोमेन, और कैसा मानेंगे कि f x one is equal to f x two. ये पैटर्न बहुत बार आप लगा चुके हैं। तो यहाँ क्या आएगा, three x one is equal to three x two, three से डिवाइड कर देंगे, x one is equal to x two. ये किसकी कंडीशन होती है, वन वन की। ऑन टू के लिए क्या बात करते हैं, ऑन टू के लिए हम इसको वाई मानते हैं, थ्री एक्स को वाई मानते हैं, एक्स का मान क्या आएगा, वाई बाई थ्री आएगा, तो f y by three is equal to y. अब देखो कोडोमेन में कोई भी रियल नंबर लीजिए, अगर आपने टू लिया तो यहाँ टू बाई थ्री आएगा, वो भी रियल होगा। तो आप लिखेंगे for all y belongs to real number implies y by 3 also belongs to real number, so it is onto, it is onto. ये यानी कि वन वन ऑन टू है, यानी बाइजेक्टिव भी है, तो दोनों नाम याद रखिएगा। तो ये इस, अ, एक्सरसाइज का एंड है, कर लीजिएगा। अगर कोई दिक्कत हो तो आप डिस्क्रिप्शन में, सॉरी, अ, कमेंट में लिख सकते हैं और दैट आई विल डिस्कस। नमस्कार।